Hello guys, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये Dress की Cutting, जिसकी sleeves रफल्स हैं और Cold shoulder है। इसे आप प्लाजो के साथ वियर कर सकते हो, सलवार के साथ भी कर सकते हो, जीन्स पे भी कर सकते हो। तो अगर आप देखना चाहते हैं कि ये मैंने कैसे Cut किया है तो keep watching and let's get started with the video. तो सबसे पहले मैं मेजरमेंट ले रही हूँ। सीना है 35, कमर है 30, लंबाई है 30 और बाजू है जो वो 16 है। इसके अकॉर्डिंग मैं Cutting करूँगी। तो मैं जो चोली की लेंथ ले रही हूँ वो 14 इंच है और इसमें 1 इंच का मार्जिन दे के मैं 15 इंच Cut कर लूँगी। तो अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। ये एकदम फ्री है। तो मैंने यहाँ लंबाई ले ली है। उसके बाद जो मेरा ब्रेस्ट था उसका फोर्थ भाग मैंने ले लिया है 9 इंच और उसमें इतना मैं मार्जिन they दूँगी। मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, 2 इंच, 1 इंच, 1.5 इंच, आप अपने अकॉर्डिंग मार्जिन रख सकते हो। तो मैं इसको Cut कर दूँगी और इन दोनों पार्ट को मैं अलग अलग कर दूँगी। अब मैं मार्क करूँगी नेक के लिए। तो मैं नेक के लिए यहाँ ले रही हूँ 2.5 इंच और इसकी जो लंबाई है वो मैं लूँगी 4 इंच। आप इसकी लंबाई अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, आप जितना डीप करना चाहते हो उतना डीप कर सकते हो। मुझे ज़्यादा डीप नहीं चाहिए, मुझे बोट नेक चाहिए, तो मैं यहाँ 4 इंच ले रही हूँ। और बैक में और मैं और छोटा Cut करूँगी, 1 इंच कम कर दूँगी, 3 इंच का करूँगी। और शोल्डर मैं ले रही हूँ 5, इसमें आधा आधा इंच सिलने में चला जाएगा, तो ये 4 इंच हमें रेडी मिलेगा। और इसकी जो sleeves की लंबाई है वो मैं ले रही हूँ 7 इंच और इसमें 1.5 इंच की गोलाई देते हुए मैं गोल मार्क लगा दूँगी ताकि हमारा शोल्डर्स का शेप जो है वो अच्छा है। और आधा इंच मैं इसकी कंधी डाउन करूँगी और उसके बाद मैंने ये जो बैक का निशान लगाया है उससे Cut कर दूँगी।
और उसके बाद मैं इसका जो बैक पार्ट है उसको हटा दूंगी। फ्रंट पार्ट की नेक की Cutting कर लूँगी जो मैंने मार्क लगाया हुआ है पहले से ही। और अब मैं जो इसमें प्लेट्स डालूंगी उसका मार्क लगा रही हूँ। ऊपर से आधा इंच छोड़ते हुए 10 इंच पे मैं मार्क लगाऊंगी। आगे की तरफ से 3.5 लूँगी और इसमें मैं 2 प्लेटें डालूंगी ताकि जो मैं फिटिंग लगाऊंगी उसकी फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। उसके बाद मैं नीचे का पार्ट कट कर रही हूँ जो अम्ब्रेला है, और उसे मैं अपने अकॉर्डिंग मेरा जो मार्क कमर का है मेज़रमेंट वो है 30 इंच, तो मैं उसके अकॉर्डिंग फोर्थ भाग लेके और 1 से 1.5 इंच का मार्जिन देते हुए मैं इसे कट कर लूँगी, मार्क लगाऊंगी। और इस तरह से आपको अपने कोने में जो कोना बनाया है हमने उससे रखते हुए बराबर करके मार्क लगाना है। और इसको अब मैं बराबर करके कट कर दूंगी। और अब मैं इसकी लंबाई लूँगी जो मैंने ली थी 13 इंच, तो मैं ऊपर से 14 इंच जो मैंने चोली कट कर ली है उसको निकालने के बाद मैं नीचे का पार्ट कट करूँगी। तो चोली मैंने 14 इंच ली थी तो मैं निकाल दूँगी और उसके बाद मैं 30 इंच लूँगी। 31 ले रही हूँ क्योंकि आधा इंच ऊपर मार्जिन में स्टिचिंग में चला जाएगा और थोड़ा जो मैं नीचे पीको करूँगी उसमें निकल जाएगा। तो मैं इस तरह से 31 पे मार्क लगा के अब इन सारे मार्क्स को मैं एक साथ ज्वाइंट कर दूंगी और कैंची से कट कर दूंगी, क्योंकि मुझे ज़्यादा हैवी घेर नहीं चाहिए इसका, तो मैं थोड़ा सा घेर भी कम करूंगी नीचे से अराउंड 2 इंच के लगभग। आप जितना करना चाहें कम कर सकते हैं, नहीं करना है अगर आपको तो आप सेम ही रख सकते हैं। तो ये मेरा कट हो चुका है। अब हम स्लीव्स की Cutting करेंगे। तो मैंने ये रख लिया है स्लीव्स के लिए।
और sleeves के लिए मैं ले रही हूँ 5 इंच, 5.5, और यहाँ ले रही हूँ मैं 3 इंच। और इस तरह से मैं मार्क लगा के इसको Cut कर दूँगी। सॉरी, मैं इसमें दिखाना भूल गई कि मैंने जो sleeves लिए हैं वो 12 इंच ली है चौड़ाई इसकी, और इसको मैं Cut कर दूंगी। और अब मैंने जो इसमें रफल्स बनाए हुए हैं वो Cut करूंगी। तो उसके लिए मैं इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लूँगी। ये 4 फोल्ड हो चुका है और मेरी जो sleeves है वो 7 इंच है, तो मैं इसमें मार्क लगाऊंगी। और इसमें आधा इंच मैंने मार्जिन भी जोड़ लिया है 7 इंच में। तो मैं इस तरह से मार्क लगा लूँगी और इस सबको ज्वाइंट कर लूँगी। और नीचे जो है वो भी मैं मार्क लगाऊंगी 5 इंच, और इन सबको मिला के मैं Cut कर लूँगी। और इसी तरह से मैं जो इसमें मैंने डबल पार्ट में रफल्स लगाए हुए हैं, तो इसी तरह से मैं और अगला पार्ट भी Cut करूँगी, लेकिन वो थोड़ा मैं बड़ा Cut करूँगी, नीचे वाला जो हिस्सा है। इस तरह से मैंने 4 फोल्ड करके रख लिया है। और जो मैंने पहले Cut की थी उसको sleeves को वो रख लूँगी और इस तरह से मार्क कर दूँगी और आधा इंच ऊपर कर दूँगी, क्योंकि आधा इंच हमारा स्टिचिंग में चला जाएगा। और उसके बाद मैं नीचे के हिस्से में मार्क लगाऊंगी 5 इंच, और इन सबको मिला के मैं Cut कर लूँगी। जो मैंने पहले Cut किया था sleeves में रफल्स लगाने के लिए, उसी का मैं 4 पार्ट Cut करूँगी, क्योंकि इसके अंदर भी हमें लगाना है। तो इसी तरह से मैं सेम Cut कर लूँगी जो मैंने पहले किए थे Cut. इस तरह से रखूँगी और Cut कर लूँगी।
तो इस तरह से ये मैंने पूरा Cut कर लिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उसके पास एक बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मैंने Cutting कर ली है, अब मैं आपको इसको स्टिचिंग करने के बाद दिखाऊंगी। तो ये स्टिचिंग के बाद कुछ इस तरह की दिख रही है। आप इसे किसी भी लेगी जीन्स के साथ वेयर कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, till then bye bye.